अन्हेरा दूर चला जाएगा उजाना पास तेरे आएगा अन्हेरा दूर चला जाएगा अन्हेरा दूर चला जाएगा अन्हेरा दूर चला जाएगा काँखी हर मौसी ताए लिखेगी अपनी चित्थी भाई काम धाम के साथ उनको करनी होगी पढ़ाई लाना अपना लूट सकेगा किसी की गाड कमाई अक्षय ज्यान के आगे होगी उनकी खूब थिचाए अन्हेरा दूर चला जाएगा मुझाना पास तरी आएगा अन्हेरा दूर चला जाएगा मुझाना पास तरी आएगा हम किस गाउं में हैं भी होता ता जमोरे शारी सारी शारी के नाम याना याय स्टारी इस्टार इस्तोरी उस्ताइब इस्तोरी सी गाव किया जमुरे देशक उस्ताइब सुना इस गाव का था एक प्रदान नाम ता चौदरी गंच्याफ जनता समस्ती ती उसको शाक्षाद भगवान सरलां सरलां बोल यह हरी राम को पगार कोई दस बरह दिन पहले ही मिल गई होगी सो तो है तो फिर माको पैसा क्यों ना आया भी तक आज आएगो चिंता काई करें अरे चिंता काई को ना करें खेक बिना खात के सड़े जा रहे प्रदान जी से कली तेरे बापू सो रुपया उधार ले आए कि कम से कम घर का खर्चा पानी तो चला सके है तेचारे प्रधान जी क्या सोचते होंगे कि धनी राम हर दो महीं ने सो दो सो धर ले लिया करें तेल और धर्दों के बस थोड़न जो अधर के कंगी कर दे है यह प्रधान जी का का है वो तो साकसाथ भगवान है हावी डाग बाबू कुल के मनी अडर ले आयो आज आज तो चारी है प्रधान जी पंदरा सोगा धनी राम के लड़के का है और तेरा तो पादेशन अपनी घर्वाली को भीजा है हा जो आप दे देंगे सो ठीक ही रहेगा वैसे इस पर दामा जी आने वाले हैं उनके हाथ ते भी चार सो पांच सो रखके ही बेटी को बिदा कर दो चल भई दयाराम जल्दी से जूड़ घटा करके इनका इसाब साफ कर परदान जी पांच परसंट सा 380 रुपे हुए परदा चलो जी वैराम इनका जोड़ घटा करके सारा इसाब साफ करो परदान जी 570 रुपे हुए 570 रुपे चुपकर अरे इनके बच्चों के लिए मिठाई क्या तेरा बाप देने आएगा आप 600 रुपे काटके सारे फारम इनको दे दो जी अच्छा जी यह यह लिए अब आप जाओ जी सवेरे सवेरे अपने गर कूँ लेवाई धनी राम की बूव गिन ले पूरे एक हजार रुपे हैं आरे आपने तो गिनी लिया होंगे प्रदान जी वैसे प्रदान जी हरी राम ने तो पंद्रा सो भेजने की कही थी अरी बड़ा नेक छोर तेरा हरी राम जो हर महीने एक हजार रुपे भीज दे मैं तुझे है हाँ वह सहर में महगाई जो है ना वो तो लोकी की बेल की तरह बढ़ है बीस रुपे में तो एक बखत का खाना नसीब हो है और कहीं बीमारी हारी लग जाए तो दो चार सो रुपे यू चुत्यों मसप प्रदान जी अगर आप हमारे हां एक गिलास पानी भी लेंगे तो हम समझें हम तर गए अब इता कह रहे हो तो यह लो मैंने खाल लिया थे बहुर्फ बेटी पामनी धन्दा है नहां हमां लो यहां पें अंगुठा लगा आउद वो दोनों जगेपे लड़ थे लो कर गए यहां लोडिम्स सेजी क्यों करोव पैसों को तो संभाल के धले अरे कहीं रूल आके अगर पानी में चले गए तो खुन-पसीने की कमाई की लुग दी हो जाएगी परधान जी आपको हम सबे के वज़े से बहुत परिसानी उठानी पड़े आना अरे या मैं परिसानी काई की अब परधान होके आपको डाकिये का काम करना पड़े हो अरे भाई तुम लोग अनकी खोज खबर लेने का कोई तो बहान होनों चाहिए के नहीं लाओ फारब दो अभी दो खर और जाना है मुझे जा लो अरे पिछले दस साल से अंगुठा लगा रही है और पूरे गाम में तेरे जैसा अंगुठा लगाने वाला तो ही ना अच्छा वह चले हम तो है राम राम फिर्धान जी आपने कैसे तकलीफ करी हरे वो तुम्हारे छोरे ने बारे सु रुपे बेजे हैं और तुम तो जान सेवा में खुदा ही हाजिर हो जाते अरे तुम कैसे सेवा में हाजिर हो जाते एक बात बताओ तुम हमसे बुजुर्ग हो के नहीं हाँ सो तो है बस तो फिर जे लो पूरे बारे सो रुपए हैं जिन लेओ भाहिया अच्छा नहीं है जाने को इसकी कारस्तानी का पता नहीं चलता नहीं पता चलता ज्यादा दर लोग रोजी रोटी के लिए गाउं के बाहर जाते हैं और जो बच्चे हैं जैमूरे वो बेपड़ लिखे हैं और अरते वो भी अनपड़ है ये कितने साल से परदान है जैमूरे उस्ताद 15 साल से यानि पिछले 15 साल से ये गाम वाले को बेवकूब पना रहा है आउकी ओरतों को विश्वास मिले उनका वोटती आ रहा है ये तो नारी शक्ती का घोर अपमान है विन विद्या पड़े नारी शक्ती का इमाद है अपकी अपना बिरोधी किसे ख़़ा कर रहे है अरे वो सुखिया ना है उसे ख़़ा कर देंगे बात तो ठीक है पर एक डर है मुझे अरे काए का डरे देखो सुखिया ठेरा आप से जादे बजूर तो और काम में ज्यादेतर वोठे और तनके वे बड़े चोटे का बड़ा लियाज करें हां अगर एक परसुंट भी मान लो क्यों का दिमाग तर जातो भी बात तो सही कह रहा तू ऐसा कर तू ख़़़ा हो जो मेरे खिलाब जे का कह रहे हैं आप अरे हम तो पिछले चार साल से आपके पीछे ही दिखें गाउवालन को सारी की सारी समझा जाएगी कि हम तो सिर्फ नाम के बिरो दिये हैं उसके लिए एक चाल सुची हाँ हाँ बता बता एक महीने बाद एलेक्षन है और हरी राम दस दिन की छुट्टी पे कलकत्ता से आ रहा है वाकु खड़ा कर देंगे एलेक्षन में परवत्चों लड़ेगा इलेक्षन उसे काम पे कलकत्ता बापिस नजाना चाया रे चुपकर तो जनकु ठीक कह रहा या दो चार अऐसे भाधा काना कि ऑफ सब्सक्राइब ऑपाद व्लागंbी और तुपकर गणा करता था शेयर वफ पने सब्सक्राइब काट किया में पैसा भीजता था तो भाइया थोड़ा सब बड़ा घर क्योंनी ले लेते हर महीने हजार रुपे के बजए आठ सो भेज दिया करो जाए लेकिन मैं तो पंद्रा सो रुपे भीजा करता था पर पधान जी तो हजार दे जाया करते थे वह जए कैसे हो सक personality कि भीजता था था पापू आमनी डर की परची तो वापस आया करे थी न हो अमे पंद्रासव रुपे साफ लिखा का खागा दस्थखत करना हाजरी का रजिस्टर भरना टेशन का नाम पढ़ना घर का पता पढ़ना और लिखना यह सब सीखा है मतलब कि मन्यादर तुम खुदे भर के भेजा करते थे शुरू शुरू में तो दूसरों से भरवा लिया करता था चैक महीने बाद खुदे भरने कि अगल तो जरूर डाक बाबू ने पर्धान जी को बेफकुफ बनाया होगा थो अन्हुन परदान जी को पैसे का से लिए तो जेप परधान जी की कोई चाल तो साइब पर्धान जी यसे महापुरुफा लांचन लगा रही लेकिन आ पर दहन बस मुझे और ना सुनी एक बात उनके खिलाप सब्सक्राइब को देखो भाईया मैं तो कहरी एक दो जगा से और चानबीन कर लो सुबए सुबए हरी राम मिला था तो कह रहा था कि केसर मुझे हर महीमे 13 रुपए भीजा करें है हराम कितना भीजा करें 15 और मिलता सिर्प हजार था ताई तैंगे तो पढ़ान जगत के भीजे पैसे लाके दिया करें हारी हर्दू मिनबाद दो हजार रुपय दिया करें और उपर से दो सो सवा दो सो और दिया करें और साथ में कहवे हैं ले रख ले मा की सेवा और विद्वा सेवा एक समान हो एं अब पता ना है कि दो हजार ही भेजा करें जादा हाँ री अब के जगत आएगो तो पूछना पड़ेगो अब तो सक बिल में घर कर गो है पूछने ही पड़ेगो अब हरी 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 अब बापु तुझे पूछ ले थे क्या रहे थे यही कि तुछ से मिलना है परदान जी से तो मौई बे मिलना मुनने बापु तो साम को आएगो सेहर गो है परदानी के काम से मुझे तेरे पिताई से बहुत जरूरी बात करनी है पहले तु यह बता कि तु कलकत्ता से इतनी वेरी से क्यों आया चुट्टी मिलेगी और किराय भाड़े का पैसा खठा होगा तभी तो हूँगो ना बावली तुझे मालूम है दो मीहने पहले बापु ने मेरी साधी पक्की करती अब मैं कोई सहर की लड़की तो हूनी जो बापु को अपनी मर्जी बताती और तेरे और तेरे परिवार वालों ने तो पहल की ही नहीं चलो अच्छा हुआ किस्सित है कि वो है ना सोमनगर के परधान के छोरा से मालूम है वाके पास कच्छी सराब का ठेको है बहुत बढ़िया हुआ क्या तुझे बुरा नहीं लगा ने पहले लगता है मतलब मतलब फिर कभी बताऊंगा अभी तो मुझे परधान जी से मिलना हरी हरी सुन चमूरे अब बीच बजरिया को लगाई पोल इशारों को अगर सम्झो राज को राज रहने दो को है था कि आप पा कि अमनेश क्या की सबिए अइस ऐसे ग्रुता है तरह की किर हैं अचाहए तरह की संप आट जाली मीड हैं जो दूकरर्ट हैं सेसे घरताने में पूझे intéressant दरताय को उसे जरूरी सामान मग वाना है जा बक टोगानौ था वैसे खाष्चॉ जाएंगे शां को करियों ईर पवोँ ऐुड़ाइज है गरूरा घैसे खुशखबर Tay कर दहां दयान चैसी बुश्कबरी इढ को पर्धान जी कह रहे थे कि रहना थे जरह अंध्ड कर मता भी परभाद जी के मुझे सुने को न जा आप को चुछ चुछ तो पधान जी से क्यों नहीं मिला रहे वह काशिज प्रफ आप यह खांग यह कलकत्ती और जहां के मौसमें फरक है किना ऑफ भात कि अप अच्छामको जो पधान जी समय लीडर है तो जल्दी करें इस राभी के का मूल अगे अधर आप जाए आजा जाएंगे मौसम को दिलां मोट प्रधन निवा था रसाम को मिलेंगे जांग को मिले रहा है हां मैने जाल। आए ताय को नियुक्क है नियुक्त शच रहे घ्यां नियुक्त शुक्ती अगदिया एंग मेरत शुछ द्रीकिजिए ओग कर्दार्ताइंग तुछ बिलेंग किया है नोग स्टीए और गदिक लेकिन ताउ जो दूसरा कोई पढ़ान बनेगो वो भी तो हमारे अनपढ होने का फाइदा उठाएगो सही कहा रही जे च्या बुरा है जो अपना अच्छा बुरा सही गलत जाने जितनी पढ़ाई कर लें लेकिन जान तो पूरा का पूरा गाउं एक को रहा है हमें हुआ और तो तीन दिन पढ़ा के कलकत्ता सदा जाएगो बाफू अगर तुम तयार हो ना तो मैं कलकत्ता नहीं जाता और मैंने पता की थी अगर मैं चाहूं तो सरकार मुझे बड़े बूड़ों की शिक्षा का मास्टर बना देगी और पैसे भी अच्छा का से मिल जाएं किते मिलेंगे तम को दो हजार तो देई देंगे ठीक तो है रोज मैनत मजूरी करके मर मर के कलकत्ता के तीन हजार से गाओं के दो हजार क्या बुरे हैं इच्छा के आगे तम जी तो भूले ही जा रहा हो कि पहरे तो उस कपति से निपठना भाई मेरे पार एक सुझाओ है ज्यादाए को डौका और लाएक और मेंखाम की ज्यादातर समस्याहें भी महीलाओं से जुड़ी हुए है इस लिए गाउं की परदान भी मी राई ओनी चाहिए जगत की अम्मा तुम हम सबही में सबसे बुजुरगों तुम का इनी खड़ी हो जाती हो इस दिलेक्सन में अरे राम राम कहा कह रही छोड़ी ना ना अरे मैं भला विद्वा औरत ताई विद्वा के कौन सी सन्याज लेली तमने खेत खल्यान देखती होगे ना छोड़ा वो अज यृचा factor परदांबात को जमी नहीं एफ़ाथ उत्ताद मैं ही नहीं यृचा ए घंश्यां को अ्टना आसान नहें चेयाम गंश्याम हे खाजाने का धरबान नए पहले शिक्शा पर राजनिती का ले आश्वा पर्यों नहीं को भी लगना एका ércitoक अहरी मैं तुझे अपना और अपने घरवालों का बोड़तों दिलवाई दूगा और इसमें तो भई तेरी साह बढ़ेगी के नहीं जही नहीं परदान जी तुझे पांच हजार रुपे भी देंगे इलेक्शन लगने के लिए कोई दो हजार रुपे खर्च कर दी जो और चो बाकी बचें तेरी कमाई होगी मैं जा सोचन का भगत दो कशना हाँ सोच ले सोच ले कार दिन का बखत चाहिए तो सोच ले अभी तो नामांकन भरने में तीन रोज का बखत बाकी है और जी भी सोच ले के नामांकन भरने के बाद और बोट वाले दिन जब परदान जी तुझे गड़े से लगावेंगे तो आसपास के गाव में परदान जी की साख बढ़ेगी अरे मेरी क्या साख बढ़ेगी साफ तो इस गाम की बढ़ेगी लोग नू केंगे का भई असली परजात अंतर हुआ है वो तो करमपूरा में है बस दयाराम मुझे अपर दान जी कि इच्छा का मान तो रखना ही पड़ाएगों परदान जी एक बहुत मुझे माबाप से तो पूछना ही पड़ाएगों आप मेरे बापु ने आप सबन के साथ जो कुछ भी किया उसके लिए मैं तो सरम स गड़ी जा रही हूं और जाके बापु को कच्छु कहने से कोई फायदा भी ना है एक बात जरूर है तुम लोगन के साथ जात्ती का बदला हम मा बेटी जगत अम्मा को वोट दे कर जरूर उतारेंगे पर मुझे बिल्कुली एक अलग बात कर दिये अब जी नई बात का है हम सबन अपनी पढ़ाई से ज्यादा प्रधानी के चक्कर में पढ़ गए हैं अब साफ साफ के क्या केना चारी चलो माना ताई कल प्रधान बन जाएगी फिर अरे फिर का फिर जही होगा कि अनपढ़ होने के कारण हम वैसे के वैसे बेखकुब बनते रहेंगे ताई को जो अन्य गाव में रहने का पका इरादा बांध लियो हां तो फिर हरी राम के नाम पर फैसला मंजूर बोलो अरी बोलो सब किसा मंजूर है मंजूर है लो हरी राम आप यह बहुत बढ़ी आप दोनों भी आप यह अरे अब यह लोग भी हमारे साथ हो लिए हैं हाँ बेटा हमा भी अजय मान धरम है सुआ सिक आविन कजू है ऐख़वा लाया है कि परधान जी हमें अपने खिलाब ख़ड़ा कर रहे हैं और हम भी तुझे परधान जी के खिलाफ कर दया हां। ये का कह रही ताई परधान जी तो हमें अपने खिलाप इसलिए खड़ा कर रहे हैं कि पहले तो वो हमें भारी बोटों से माद दे और फिर सब गाव वालन के सामने हमें अपने गले लगा के अपना मान सम्मान बढ़ा हुए भाईया हम सबन का भी यही फैसलो है कि अब तम ही चनाव लड़ोगे पर क्यों वो इसलिए कि अभी हम सबन में जो थोड़ी बहुत बुद्धी आई है अब उसका इस्तेमाल अपनी वोट डालने के अधिकार को लेके करेंगी और गाव की देख रेक और उसको चलाने का भार तब ही सभालेंगे जब हमें लाख हो जाएंगे मतलब जब हम अच्छा खासा पढ़ना लिखना सीख जाएंगे तब जे सही कह रही है सब पर मेरी एक सरत है मुझे विश्वास है कि अगले इलैक्षन तक आप सब लोग इतना तो जरूर पढ़ लोगे कि गाव की बागर अपने हाथों में ले सको मतलब कि अगली बार गाव की परधान कोई महिला होगी सब काम चुप चाप होना चाहिए प्रधान जी को जे ना पता पड़े कि हमने अंदर अंदर का सोच रखी हां कि हार जीत को भैसला तिकडम सुना और पढ़ने के बाद ही होया करें लेसे प्रधान जी विचारे हरी राम को उसके घर के अलावा गाम में और किसी के वोट भी करने थाले कि अगया है करें लुक्त लिए तो पूरे दस बोट का इंत्जां करा का व अपना बोट तो उसे दूँ है करें बाद ही आपना मुझ्य के आपना जैना डुह अपनी मीड़ा की अ अपना मुझ्या सब्सक्षार को फ़रें जो है इस अपना जुआ रख राम तू भी हरी राम कुई अपना बोट दांती है अब हो गए पूरे एरिक जर्जन करना परदान जी लट्डू आगे हैं अच्छा पैठक में रखे हैं सही है लट्डू फट्डू भी आगे हैं साब तैयारी पूरी है परदान जी नमस्कार नमस्ते बेटा नमस्ते कैसा है तूर अरे परदान जी यह तो आपके ही गले में जचाए भाईयो भेनो और भाई गाम के मेरे बड़े बुजुर्गो आज नहीं तो कल चौदरी हरीराम जैसे जवानों को इस गाम की बागदोर संबालनी पड़ेगी परिनाम घोसित होने के बाद मेरी बैठक पर आ जाई हो जरूर आँ वह जरूर देख यो जो हारजीत की बात जो है ना यो तो सभी स्वर के हात्तों में है पर एक बात मैं कहें दूं कि अब से इस गाम के चलाने में तुझे भी सामिल होनों पड़ेगा जो कुम परदान जी इसकिरी में आप परदान है है हुआ हैं जो कुछ भी हुआ वो सही हुआ मुनिया की मां की मेने भी गाओं की भोली-भापाली ओरतन ने धुको दियो और सब औरतन ने मिलके मुझे से बदला लियो है बापू तम से किसी ने बदला नहीं लिया तो मैं तो गाउं की औरतन ने सबक सिकायो नाम राम चौधरी जी आओ पर्दान जी जीता रहे बेटा आई यहां बैठ आज चौधरी जी मैं आपसे माफी भी चाहता हूं और अशिर्वाद भी चाहता हूं बस एक ही बात को दुख रहगा हरी राम मैंने गाउं की औरतन के संग जो बुरो बरताओं कियो है उसका बदला भगवार ने मेरी बिटिया सुलियो सोन नगर के परधान ने अपने छोरे का रिस्ता मेरी मुनिया से तोड़ दिया खेंड लगा चौधरी अब तुम हमारी बराबरी के ना रहे तुम ही तो कहते थे सौने में पीली करके विदा करूंगा मुनिया को लड़की के सिसुराल वालों को जेवर के ऐसान के बोज तले दबा के रखना चाहिए कैसे टेकर से जवाब दे दिया वाने कोई ने तामेगा वाकु हाथ जही सौने से लादो जहीरे से चौधरी जी अ बराबरी के भी ना रह गए चौधरी जी बात बराबरी की नहीं है बात है मेरी और मुनिया की पसंद की यह क्या कह रहा हो तू आप चाहो तो मुनिया से पूछ लो मुनिया की पसंद के बारे में तो मुझे पतो थो पर मैं तो पराबरी के चक्कर में वाद सोन पूर के जीता रहे बेटा जहती दुनिया तक जीता रहे पचौदी घंशाम मेरी एक साथ है दान दहेज में कोई कमी ना रखूंगा धनिराम मरा हाती भी सवा लाग का हुए है दहेज भी चाहिए पहू भी चाहिए पर सौने में पीली नहीं सिक्षा के रंग में रंगी हुई भी मैं तो योई कह सकूँ के सिरफ मेरी मुनिया बिटी आई ना बलके इस गाम की हर छोरी सिक्षा से लद के ही अपने सस्वराल के लिए रवाना हो पिर जगी चेतना नारी में कुछ शब दिखिले हर क्यारी में नारी शक्ती के साथ मिले अलफाज से जब अलफाज मिले हरा हुआ नारी का दामन जब वर्सा अक्षर का सावन उस्ताज चलते हैं पिर मिलते हैं प्रकार प्रकार कर दोन मैं करें पिर सकता अबने से स्वराइब सीजिए, सुन रवाना नारी में करेंके सिएप़रेगा नारी का पिर यृद्र्च में तेन जब दोनारी में कमक्यों को आताएव इस अथिए अलफाज थिसा को खाई कर दो